तो hello guys, welcome back to our channel. आज हम बात करने वाले हैं centre of mass of combos के बारे में, ठीक है। हम पिछले दिन बात करें centre of mass of different bodies, कौन कौन से बॉडीज़ के बारे में बात करें, याद है आपको? लर्निंग ट्री भी हम सिखाए थे उसके बारे में, कौन कौन सा था बता। तो हम सीखे क्या थे? सिनेमा, टाइम, ऋतिक रोशन, श्रीदेवी सीखे थे, आपका लर्निंग ट्रिक था। ओके, उसमें क्या करते थे हम, पहले R two R, okay R two R, उसके बाद sorry sorry R two R नहीं, एच एच, दो बार एच लिखते थे। उसके बाद हम क्या करते थे, R two R three R four R, हो गया सिक्स। उसके बाद एच के नीचे हम क्या लिखते थे, याद दिलाओ मुझे, एच के नीचे हम क्या लिखते थे, R two R three R, उसके बाद पाई आठ तीन पाई, याद है आपको? तो ये था हमारा learning trick of different bodies. हम बहुत सारे बॉडीज़ के बारे में पढ़े थे, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं centre of mass of combos, combos के बारे में। कॉम्बोज मतलब दो बॉडीज अगर जुड़ जाए, ठीक है। तो देखो पहला एग्जाम्पल मैं लिया हूँ, देखो दो सर्कल है वो जुड़े हुए हैं, ओके, रेडियस आर गिवन है, इसमें आपका सिग्मा दिया हुआ है, इसमें टू सिग्मा दिया हुआ है, ठीक है। और दोनों को पहले मास कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद हम centre of mass निकालेंगे, इसको हम आरसीएम बोलते हैं, ठीक है। तो जानते हैं कि सिग्मा एम ए के बराबर होता है, तो मास क्या होगा, सिग्मा ए के बराबर, तो सिग्मा एम वन मास क्या आएगा, सिग्मा इन टू, इसका एरिया पाई आर स्क्वायर, सही है। एम टू मास इसको डिनोट किया तो टू सिग्मा इसका दिया हुआ है और area pi R square, okay. तो ये आर रेडियस है तो ये भी आर रेडियस होगा, आपको तो पता ही है, ये भी आर, ये भी आर, पता है। तो मिल गया क्या हो गया, टू आर. और ये सेंटर इसको हम डिनोट करते हैं सी वन सी टू से, ठीक है। ये आपका सी वन, ये आपका सी टू। तो देखो सी वन सी टू से two R radius, M two यहाँ, एम वन यहाँ, ओके। अब दोनों का हमको मास पता है, तो आर सी एम का फॉर्मूला क्या होता है, M two R by M one plus M two. हम यहाँ इस बार किसको हम ये माने हैं, सी ओरिजिन, एम वन को हम ओरिजिन माने हैं, ठीक है। एम वन हमारा ओरिजिन है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो एम वन ओरिजिन है तो आर सी एम का value M two R by M one plus M two आता है। वैसे भी या ओरिजिन नहीं भी मानते तो हमारा आर सी एम का वैल्यू वही आता है, ठीक है। अभी ओरिजिन हम नहीं भी मानेंगे तो चलेगा। तो ये आपका आर सी एम का वैल्यू आएगा, इसमें वैल्यू पुट करने पे आपको four R by three pi आपका आर सी एम का वैल्यू आ जाएगा, R of centre of mass, ठीक है। तो ऐसे बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं, आपको सिर्फ प्रीवियसली जो मैं आपको वीडियो बता रहा हूँ उसमें आपको वो सब करने आना चाहिए, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन क्या था, देखो ये है एक डिस्क है, हाफ डिस्क है, ठीक है, वो जुड़ा हुआ है किसके साथ, एक स्क्वायर के साथ, ओके। तो स्क्वायर के साथ जुड़ा हुआ है, टू आर इधर भी लेंथ, टू आर इधर भी लेंथ, तो हम स्क्वायर जानते ही है, ऑल साइड्स आर इक्वल, तो टू आर टू आर तो स्क्वायर ही ना होगा, रेक्टेंगल तो हो नहीं सकता है, ओके। तो इसका सिग्मा दिया, इसका भी सिग्मा दिया है, तो एम टू इसका भी मास है, तो एम टू क्या आएगा, sigma pi R square by two, pi R square by two होता है ना भैया, हाफ हाफ सर्कल है तो pi R square by two हो जाएगा इसका एरिया। इसका क्या आएगा, sigma two R square, two R का होल स्क्वायर एरिया हो जाता है साइड टू साइड, तो फोर सिग्मा आर स्क्वायर। अब ये सी टू पॉइंट है, ये सी वन पॉइंट है। सी टू पॉइंट क्या है, देखो सी टू पॉइंट क्या है, ये जो आपको दिख रहा है ये क्यूब है, ये, ये क्यूब सॉरी ये स्क्वायर है और ये ऐसे जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये पॉइंट जो आपका है ये सी वन है और ये पॉइंट जो सी टू है, बात समझ में आ रही है, मैं ये डिनोट किया हूँ। और ये जो आपको डिस्क दिख रहा है इसका बीच वाला पॉइंट को हम देखो यहाँ सी टू बोल देंगे, C one, sorry C one, okay, इसको सी बोलो, ये सी वन ही होगा। सी टू कहाँ पर है, यहाँ पर है, ओके, सी टू यहाँ पर। सी टू किसका सेंटर है, जो आपका डिस्क है उसका सेंटर है, लेकिन ये क्या है, साइड के जो है वहाँ पर पॉइंट मार्क किए हैं, देखो दिख रहा है आपको। तो इस सी हटा दो, बात समझ में आ रही है। तो वही हम सी टू, सी टू क्या होगा आपको पता है, आप पढ़ाए थे आपको डिस्क का आर, आर सी एम वैल्यू क्या आता है, फोर आर बाई थ्री पाई, याद है ना, cinema time Hrithik Roshan Sridevi, last वाला डी है, डी मतलब डिस्क, डिस्क का क्या आता है फोर आर बाई थ्री पाई, तो फोर आर बाई थ्री पाई इसका आएगा, तो हम R plus four R by three pi बोल सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक four R by three pi, फिर यहाँ से आर होगा ना, four R by three pi plus R, तो ये उसका रेडियस आ गया। अब सी टू को हम ओरिजिन मानते हैं, ये सी टू ओरिजिन है तो इसको सी वन मानेंगे, तो आर सी एम बराबर four sigma M one mass वालेगा, इसको वैल्यू पुट करने पर आपका आर सी एम का वैल्यू आ जाएगा, देखो ओके। तो ऐसे हम सॉल्व करते हैं, बात समझ में आ रही है, तो कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं और कुछ कॉम्बोज के बारे में बात करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स और कुछ क्वेश्चन करते हैं उसी बेस कॉम्बोज वाले, ठीक है। देखो क्या है, एक और है, देखो स्क्वायर और एक ट्रायंगल मिला हुआ है, तो इसका देखो C two point C one point मिला दिए, देखो आपको ओवरव्यू दिखा देता हूँ। टू ए साइड दोनों का मतलब स्क्वायर है, ओके, और ये साइड इसका मतलब हाइट है, ओके। तो इसका एम वन मास, इसका एम टू मास, तो four sigma A square one by two, इसका एरिया आ जाएगा और सिग्मा साथ में रहेगा, ठीक है। मास तो आपको कैलकुलेट करने आ जाता है। फिर C one C two mass है, दोनों के बीच का आपको प-, पता होगा फोर ए बाई थ्री कहाँ से आया भैया। यहाँ पर देखो आपको मैं याद कराता हूँ सिनेमा टाइम, टाइम से क्या होता है ट्राइंगल प्लेट, तो ट्राइंगल प्लेट का क्या हो जाएगा बताओ, R R R four three, तो आर बाई थ्री होता है, तो आर बाई थ्री इसका centre of mass होगा, यहाँ से आता मतलब आर यहाँ पर क्या है ए है, तो ए बाई थ्री हम बोल सकते हैं, तो ए बाई थ्री और प्लस ए कितना होगा, फोर ए बाई थ्री होगा ना, तो फोर ए बाई थ्री यहाँ लिख दिए, दोनों centre of mass के बीच का दूरी, ठीक है। उसके बाद आरसीएम कैलकुलेट करके आपका आंसर आ जाएगा, देखो sixteen A by fifteen, okay, बात समझ में आ रही है। तो ऐसे हम इस क्वेश्चन को देखो सॉल्व कर सकते हैं, ओके। अब चलते हैं हम इस पे, क्या वाले प्लेट पे, इस पे चलते हैं। देखो ये आपका ये स्टिक टाइप का बना हुआ है, ओके। इस पे निकालने के लिए बहुत आसान होता है। देखो मैं आपको बता चुका पहले भी कि अगर एल लेंथ का है ये तो इसका centre of mass कितना होता है, एल बाई टू होता है। ये तो मैं बता चुका, सिंपल से बात है भैया, सेंटर ऑफ मास तो एल बाई टू पे ही ना होगा, और अगर वर्टिकल खड़ा है तो तब भी एल बाई टू पे ही होगा। तो चलो इसमें बात करते हैं, L height M mass, M height L mass, sixty degree दिया हुआ है, centre of mass यहाँ पर है, तो ये L by two, L by two का कॉस थर्टी, साइन थर्टी वाला हो जाएगा, होगा ना भैया, कॉस थर्टी ये वाला और साइन थर्टी ये वाला, सही है। उसके बाद देखो ये एल बाई फोर हो गया, होगा ना एल बाई फोर, ये एल बाई फोर, ये भी एल बाई फोर। तो आपको क्या पता चलता है centre of mass क्या है, ये आपका सी वन है, ये आपका सी टू, तो centre of mass कहीं यहीं पर होगा इसी बीच में, ओके होगा ना। और हाइट अगर यहाँ पर होगा तो यहाँ कहीं होगा, ठीक है। तो centre of mass आपको यहाँ होने वाला है, ओके। तो centre of mass lies at L by four on Y axis, ठीक है, वाई एक्सिस में एल बाई फोर पे नापा जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर आपका centre of mass होगा। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे हम इस चीज़ का भी कैलकुलेट कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? तो कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं और कुछ नए टॉपिक पे बढ़ते हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब बात करते हैं हम कैविटी प्रॉब्लम्स के बारे में। सबसे फेमस क्वेश्चन इसी से आते हैं, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन आता है इससे। एनसीईआरटी में आपको गिवन है या नहीं गिवन मुझे नहीं पता, लेकिन गिवन होना चाहिए। मैं आपको, मैं टीचर्स को बोलना चाहता हूँ कि इस क्वेश्चन को एनसीईआरटी में जरूर दें, ओके। कैविटी प्रॉब्लम्स इंपॉर्टेंट है। क्या है देखो, कैविटी प्रॉब्लम से एक सर्कल है, ठीक है, एक सर्कल है, सर्कल में से एक छोटा सा पार्ट, सर्कल मान लो या दांत मान लो, ठीक है, टूथ है हमारा, एक टूथ है, ठीक है, एक टूथ है, गोल मान लो भैया, माना गोल टूथ है, उसमें एक छोटा सा पार्ट क्या हुआ है, उसमें डीके लग गया, मतलब कैविटी है छोटा सा पार्ट में, ठीक है, कैविटी लग गया, तो कैविटी लग गया एक छोटे से पार्ट में, और सिग्मा इसको दिया है इसका ये मास अपॉन एरिया। तो अब हमको क्या निकालना है, centre of mass निकालना है, किसका, इस कैविटी को छोड़कर। इस कैविटी को अगर हम निकाल दें तो उसके बाद जो हमारा दांत का पोर्शन बचेगा उसका क्या निकालना है, centre of mass. कैसे निकलेगा, देखो क्या करते हैं, कैविटी का पहले आप एरिया ये निकालो मास, तो एम टू मास तो minus sigma pi r square. Minus क्यों दिया, हमेशा कैविटी वाले क्वेश्चन में जो भी कैविटी का पोर्शन रहेगा उसमें आपको माइनस जरूर लिखना है, याद रहेगा। मत, मतलब कैविटी वाले पोर्शन को, वाले पोर्शन को पंच आउट हमको करना है, ठीक है, पंच आउट करना है, मतलब उसको बाहर निकालने के लिए हमको माइनस देना पड़ेगा, ठीक है, दान दे देना, ओके, या उधार दे सकते हो। तो मास ऑफ डिस्क क्या आएगा, ये अपॉन ये, ये आ जाएगा ना, सिग्मा डिस्क का मास क्या आएगा, सिग्मा पाई आर स्क्वायर हो गया, तो जो ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब निकालते हैं centre of mass, तो सी वन पॉइंट ये, सी टू ये, दोनों के बीच की दूरी क्या होगा, अगर फोर ए आपको दिया है रेडियस तो फोर ए रेडियस इधर और टू ए इधर, ये फोर ए हुआ तो ये भी टू ए होगा ना, ये टू ए, ये टू ए, ठीक है, ये पूरा टू ए, तो फोर ए और टू ए, तो कितना हो गया, टू ए होगा। देखो ये कैविटी कहाँ से है, ये सॉरी हल्का सा गड़बड़ हो गई है, ये कैविटी आपका रेडियस को छू के जा रहा है, ठीक है, थोड़ा ध्यान देना, सर्किल है लेकिन थोड़ा रेडियस छू के जा रहा है, मुझे गलती होगी, ओके। तो ये टू ए उसका हो जाएगा, तो टू ए होगा सी वन सी टू का पॉइंट। ये जो ओरिजिन है सी वन क्या है, ओरिजिन है, दिखा रहा है आपको ओरिजिन जीरो कॉमा जीरो, तो सी टू हम क्या मानेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, तो माइनस इतना गुने इतना, फॉर्मूला लगा देना, आरसीएम का आपको वैल्यू आ जाएगा। कितना सिंपल है, सिर्फ आपको एक ही चीज़ ध्यान देना है, क्या हमको माइनस लिखना है क्या कैविटी के साइन में, बस।
और सब सेम है, आपको कॉम्बोज के निकालने आते हैं बस, मतलब ये भी आता है। तो उससे पहले चलो एक क्वेश्चन करते हैं, इसको कॉपी कर लो। अब देखते हैं क्या क्वेश्चन है। A square hole is punched out of a circular lamina. एक सर्कुलर लैमिना स्क्वायर होल क्या पंच आउट किया गया। The diagonal of the square is the radius of the circle. If A is the diameter of the circle then find the distance of centre of mass of the remaining portion from the centre of circle. Remaining portion आपको क्या निकालना है? Centre of mass. Same question है, सिर्फ यहाँ क्या है सर्कल की जगह क्या है आपका स्क्वायर है। चलो ट्राई करते हैं, कॉपी का होल कर लो इसको, हो गया कॉपी, इरेज कर देते हैं। सेम क्वेश्चन है, ओके, तो ट्राई कर लो तब तक आप, हो जाएगा, आसानी है। कैविटी क्वेश्चंस आते हैं इसलिए मैं आपको करा दे रहा हूँ। तो चलो करते हैं सॉल्व। क्या बोल रहा है, एक लैमिना, सर्कुलर लैमिना है, ओके, ये आपका सर्कल पूरा तो बनता नहीं मुझसे, मुझे दिक्कत है सर्कल बनाने में, मुझे दिक्कत आती है, ओके। तो ये है, ठीक है, चलो दिख गया। यहाँ पर मान लो, चलो मैं स्क्वायर ऐसा क्यों बना रहा हूँ मैं आपको बताऊंगा, पहले आप क्वेश्चन रीड करो अच्छा से, तब आपको समझ में आ जाएगा मैं स्क्वायर ऐसा क्यों बना रहा हूँ, ठीक है। जिन्होंने स्क्वायर सीधा बनाया वो तो गड़बड़ चल जाएंगे। चलो देखो ये स्क्वायर है मान लेना, ठीक है। तो अब वो क्या बोल रहा है, देखो यहाँ पढ़ो, इस लाइन को पढ़ना, the diagonal of the square is the radius of the circle. मतलब क्या, the diagonal of the square, यही ना डायगोनल स्क्वायर का है भैया। स्क्वायर को ऐसा खड़ा करो, ये स्क्वायर आपका है, तो ये डायगोनल होता है ना, तो उसी को हम ऐसे कर दिए हैं, ऐसे करके हम लिख दिए, ठीक है। ये डायगोनल है, तो डायगोनल क्या है, उसके रेडियस के बराबर हो गया कि नहीं, बराबर कर दिए, ओके। अब आपको निकालना है क्या, तो रेडी डायमीटर कितना दिया, ए दिया आपको सर्कल का, सर्कल का डायमीटर ए, तो रेडियस कितना होगा, ए बाई टू होगा ना, ए बाई टू कर दो, ए बाई टू ये भी होगा और ये भी हो जाएगा ए बाई टू, ठीक है। ये इसका पॉइंट मान लो सी टू है और ये पॉइंट सी वन है, ओके। अब क्या करना है, अब क्या करूं, देखो अब मास निकालो, कैलकुलेट करो, पहले इसका कैविटी का मास निकालते हैं, ठीक है, जो आपको पंच आउट किए हो। तो इसका सिग्मा दिया है, ओके, याद रखना। तो सिग्मा इंटू इसका क्या आएगा, तो आपको ये चीज़ पता होगा कि हम डायगोनल कैसे निकालते हैं स्क्वायर का, रूट टू इंटू साइड से निकालते हैं ना, रूट टू इंटू साइड कितना दिया आपको, ए बाई टू, ऐसे हम डायगोनल निकालते हैं। तो साइड क्या आ जाएगा, साइड पहले निकालो, ये मल्टीप्लाई में आकर डिवाइड में चल जाएगा, A upon two root two आपका आया, ठीक है? ये आपका साइड आ गया, बात समझ में आ रही है? अब निकालते हैं रूट टू और स्क्वायर का क्या होता है एरिया? साइड इंटू साइड, मतलब साइड स्क्वायर, तो टू रूट टू का होल स्क्वायर कर दो। ये मान लो एम टू मास है, ओके, तो आ जाएगा ए स्क्वायर अपॉन एट होगा ना। चलो ये तो आ गया। अब डिस्क का मास निकालो, इसका जो सर्कुलर लैमिना है आपका, एम वन मास कितना आएगा, sigma pi r square, r कितना दिया है, ए स्क्वायर बाय फोर। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे दोनों का आप मास निकाल लोगे। मास निकालने के बाद आपको पॉइंट मार्क करना है, ये आपका है सी वन, ये आपका पॉइंट सी टू, दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, ए बाय फोर है ना, ए बाय टू का आधा ए बाय फोर होता है, के बाय वन होता है, ए बाय फोर ना होता भैया, देखो ए बाय टू का आधा कितना होगा, ए बाय फोर होता है। ओके चलो ए बाय फोर आ गया, इसमें दिक्कत है नहीं मुझे। अब क्या करें बता, अब आरसीएम सिंपल निकाल दो आप। ओरिजिन इसको मानेंगे सी वन क्या है हमारा, ओरिजिन है, दिख ही रहा है आपका, तो ये माइनस साइन से निकालेंगे, याद है ना, देखो अभी आप भूल जाते, ठीक है, तो माइनस साइन लगा दिए, तो माइनस सिग्मा ये क्या, हाँ चलो माइनस सिग्मा यहाँ पर लगा दो, यहाँ भी लगेगा यहाँ भी लगेगा, तो minus sigma A square upon eight, ठीक है, इंटू अब क्या लगेगा, एम वन इंटू क्या होता है, M two into R, R कितना दिया आपको बता, ए बाय फोर, याद आ गया, तो A by four upon, upon में टोटल मास कितना है, ऐड कर दो, या आपका ऐड तो होगा नहीं सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि माइनस साइन के चलते, A by four minus sigma A square by eight, थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो गया लेकिन आप नोट कर लेना। अब इसको सॉल्व करके आप आरसीएम का वैल्यू निकालो पहले आप। मैं यहाँ तक तो टान टून के लिए आया, उसके बाद आपको आरसीएम का वैल्यू आप ही को निकालना है, तो आएगा minus A by four into two pi minus one आ जाएगा, लगता है आएगा ना यही, हाँ यही आएगा। चलो ये आपका आ गया आरसीएम, बात समझ में आ रही है? तो कितना आसान क्वेश्चन है, आपको थोड़ी भी दिक्कत नहीं है, ठीक है, सिर्फ आपको यही याद रखना कैविटी प्रॉब्लम में माइनस साइन जरूर से जरूर हमको देना है, याद हो गई। तो इसको कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चन करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स और कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है कैविटी प्रॉब्लम्स का, ओके। देखो क्या है, अब रेक्टेंगल के अंदर आपका सर्किल में कैविटी घुसा हुआ है, तो कैविटी है। अब डायरेक्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, C one C two point दिया आपको, मार्क किया हुआ है रेडियस, लेंथ और ब्रेथ, मतलब ये रेक्टेंगल है, ओके। तो जल्दी जल्दी करते हैं, ये सी वन पॉइंट आपका होगा और ये सी टू पॉइंट होगा, आपको मार्क्ड है, ठीक है। दोनों के बीच की दूरी क्या है, टू है, आपको दिया हुआ भी है, आपको कुछ नहीं निकालना, सिर्फ मास निकाल के कैलकुलेट करना है, ये आपको दिया हुआ रहेगा, ओके। तो यहाँ सी टू का मास कितना आएगा बता, माइनस में sigma pi a square, ठीक है। और इसका कितना आएगा, sigma thirty two A square, ठीक है। लेंथ इंटू ब्रेथ होता है रेक्टेंगल का। अब कर दो कैलकुलेट, ये आपका ओरिजिन दिया हुआ है ही, तो आर सी एम का वैल्यू पुट करेंगे तो minus pi a square sigma pi a square into two A upon sigma thirty two A square minus sigma pi a square. यहाँ से आपका वैल्यू देखो कितना आ रहा है, thirty one sigma thirty two A square ऐसी कुछ आ रहा है, देखो तो चेक कर लो वैल्यू आपका सही है गलत है। तो आ जाएगा two pi a by thirty two minus pi, वो भी साइन माइनस में रहेगा ना। चलो ये आपका आर सी एम आ गया, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये आपका आर सी एम आ जाएगा, ओके। तो कैविटी प्रॉब्लम से कोई ज़्यादा दिक्कत आने वाली आपको नहीं है। एक बात हमको बता दिया हूँ, हर बार बताऊंगा कि आपको माइनस लेना है, ठीक है। चलो चलते हैं motion of centre of mass. अब centre of mass का हम रेडियस आर सी एम कैलकुलेट करना सीख गए, centre of mass निकालना सीख गए। अब हम करते हैं मोशन, उसका मोशन कैसे करते हैं हम। centre of mass का जब मोशन होगा तो क्या क्या वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस हो सकते हैं। चलो, and conservation of linear momentum, और कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम का जो लॉ है उसको भी पढ़ेंगे। क्या है देखो, लॉ तो अभी पढ़ेंगे नहीं, हमको एक आइडिया देता हूँ। Mass M one M two है, तो एम वन का मास क्या देगा, फोर्स लगाएगा एफ वन कि with respect to two, two के रिस्पेक्ट में, और ये लगाएगा F two force with respect to one, ठीक है। तो दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होता है, इक्वल होता है, आप जानते ही electrostatic force magnitude equal, okay. तो ये तो जानते ही हो। तो हम बात करते हैं सिस्टम के बारे में। अगर आप, आप अभी तक काइनेमेटिक्स पढ़ के आई हो, न्यूटन लॉ ऑफ मोशन पढ़ के आए हो, फ्रिक्शन पढ़ के आए हो, अभी तक आपको पढ़ा होगा कि सिस्टम मानने पर क्या क्या होता है। अगर हम किसी बॉडी को सिस्टम ले ले, मान लीजिए बॉडी सिस्टम में है, ठीक है, ये बॉडी सिस्टम में है, इसमें फोर्स वोर्स सब क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, वो तो ऑब्वियसली सब आता है। फोर्स अलग अलग फोर्स जीरो नहीं होते, F net equals to zero होता है, पता है। तो चलो बात करते हैं, by treating as a system F net क्या होता है, जीरो होता है। नेट फोर्स, ओवरऑल फोर्स नहीं, एफ वन एफ टू आपका जीरो नहीं होगा, ठीक है, एफ वन आपका जीरो नहीं होगा ना एफ टू जीरो होगा, ओके। कब का कैसे, जब एफ नेट आपका जीरो हो, नहीं हो सकता ये दोनों जीरो, ये दोनों का सम जीरो हो, ठीक है। एफ नेट मतलब क्या था, सम, जैसे एफ वन का वैल्यू माइनस टू है, इसका प्लस टू हो, तो ये दोनों सम तो जीरो हो जाएगा, इसीलिए ये दोनों जीरो है नहीं है, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि ये दोनों जीरो नहीं होते। तो इसके बारे में तो पढ़ चुके हैं। तो क्या एफ नेट जीरो होता है तो क्या होगा, D P by D T भी जीरो होगा, सेकंड लॉ ऑफ मोशन। और D P by D T मतलब D M Y by D T भी जीरो होगा, मतलब M D V by D T भी जीरो होगा। D V by D T क्या होता है, एक्सेलरेशन, तो ए नेट भी जीरो होगा। एक्सेलरेशन नहीं बोल रहा हूँ, simple a net, net acceleration, ठीक है। और नेट एक्सेलरेशन जीरो होने पे क्या होता है, वेलोसिटी कांस्टेंट हो जाता है या जीरो हो जाता है। देखो मैं लिख दिया। तो यही वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आएंगे, ये तो मैं एक बेसिक दिया हूँ। अब चलते हैं centre of mass पे कि सिस्टम मानने पे उसमें क्या क्या असर होता है। चलो चलते हैं।
तो चलो फ्रेंड्स आगे हम बात करते हैं, ठीक है। देखो क्या है, आरसीएम का फॉर्मूला होता है M one R one plus M two R two M N R N तक upon M one plus M two M N तक, ठीक है। इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं टाइम से, विद रिस्पेक्ट टू टाइम करते हैं तो क्या आ जाएगा, वेलोसिटी आ जाएगा, D R by D T velocity होता है, तो वेलोसिटी ऑफ सेंटर मास क्या आ जाएगा, M one V one plus M two V two M N V N तक और M one plus M two मतलब एम एन तक। फिर इसको फर्दर डिफ्रेंशिएट करते हैं टाइम के साथ, तब क्या आएगा, वेलोसिटी का D V by D T क्या होता है, एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन ऑफ सेंटर मास आ जाएगा तो M one A one plus M two A two M N M N तक, फिर M one plus M two हो जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर आप सोचो कि acceleration of centre of mass क्या कर दे, जीरो कर दे, तो क्या होगा, वी सी एम क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। मतलब वी सी एम कांस्टेंट होने का मतलब क्या है, ये चीज़ कांस्टेंट, तो ये M one V M one constant हो जाएगा, इसका मतलब एम वी मतलब पी कांस्टेंट, मतलब मोमेंटम कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब अब वी सी एम जीरो करते हैं, तो वी सी एम जीरो करने का मतलब क्या है, आर सी एम कांस्टेंट, तो आर सी एम कांस्टेंट का मतलब क्या है, देखो यहाँ पर आर सी एम कांस्टेंट मतलब ये चीज़ कांस्टेंट, तो M one R one plus M two R two constant हो जाएगा, ठीक है। मतलब एफ एफ नेट जीरो होने पर क्या होता है, D V by D T zero होता है ना, मतलब here P is constant, P तो यहाँ कांस्टेंट है, देखो पी कांस्टेंट मतलब M one V one plus M two V two M N तक कांस्टेंट। तो यहाँ से हमको क्या पता चला कि एफ नेट अगर जीरो हो जाए, अगर कभी भी ज़िंदगी में एफ नेट जीरो हो जाए तो मोमेंटम हमारा क्या रहता है, कंजर्व्ड रहता है, मतलब मोमेंटम हमारा कांस्टेंट रहता है, कांस्टेंट मतलब कंजर्व्ड है ना। तो if F net on a system is zero then the momentum is conserved in the system. इस सिस्टम का बात करें, F net single F not, okay, F net अगर जीरो हो जाए तो, ठीक है। तो if F net equals to zero then kinetic energy of body can change due to internal energy. पता है आपको ये बात, ये बात पे भी ज़्यादा ध्यान नहीं देना, आपको खाली लिख लेना, आपको नोट्स में होना चाहिए कि मैं कभी पढ़ूँ या पलटूँ तो मुझे दिख जाए। Kinetic energy of body can change due to internal energy, internal energy पढ़ेंगे जब तब बात करेंगे, ओके। तो इसके बारे में समझ में आ गया। और एक बात, इसको पहले कॉपी करो, एक बात और मैं बताता हूँ। हो गया कॉपी? चलो एक बात मैं और बताता हूँ, आपको जाननी चाहिए क्या। देखो मैं बता चुका हूँ कि जब भी कभी भी एफ नेट अगर ज़ीरो होता है तो क्या एफ वन फोर्स, ठीक है, F one, F two, F three, आपका एफ फोर क्या ज़ीरो होते हैं? यस और नो मुझे बताओ। एफ नेट ज़ीरो मतलब F one force, F two force, F three force zero है? नहीं। मैं एग्जाम्पल दूँ, ले लो minus two plus two minus two plus two, ये values F one, F two, F three, F four के। देखो ये क्या जीरो आ रहा है, आ रहा है ऑब्वियसली, मतलब एफ नेट जीरो है, मतलब कि सभी फोर्स जीरो है? नहीं, सभी फोर्स तो जीरो नहीं है। मतलब क्या हमको यहाँ से पता चला कि एफ नेट जीरो का मतलब ये नहीं है कि सभी फोर्स जीरो हो, ठीक है, is not equal to this, okay. और एक बात, ए नेट अगर जीरो हो तो उसका मतलब क्या है, A one, A two, A three and A four जहाँ तक भी जाए वो ज़ीरो हो, नहीं भैया ये भी गलत हो जाएगा। और उसी तरह वी नेट का भी बात करें हम तो वो भी नॉट इक्वल टू होगा V one, V two, V three, V four के नहीं ज़ीरो होता है, ठीक है। तो ये तीन बात आपको हमेशा याद होना चाहिए, net acceleration, net velocity, net force. Okay, तो कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं और कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो चलो फ्रेंड्स और कुछ क्वेश्चन कर देखो, ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ओके, आपको समझ में तो आएगा ही। देखो क्या, what is the distance displacement of the boat when the man moves. Man यहाँ खड़ा है एक बोट पे, ठीक है, मास एम है और लेंथ एल है, एक मैन ए है वो खड़ा है। तो अगर डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बोट क्या है, जब अभी बोट क्या है, खड़ा है, स्ट्रेट है, वो बोट मूव नहीं कर रहा है, लेकिन अगर मैन आगे मूव करेगा तो बोट कहाँ मूव करेगा, बताओ मुझे, फीलिंग से बताओ। अगर आप कभी बोट पे बैठे होगे तो आपको पता होगा, अगर अब बोट खड़ा है, आप जैसे ही उस पर चढ़ते हो तो क्या होता है, बोट क्या होता है, पीछे जाता है ना, जाता है ना भाई, अगर बोट स्टॉप है तो जाता है, ऑब्वियसली बात है। वही हम करेंगे कि अगर हम आगे बढ़े, देखो what is displacement of the boat when the man moves, man move करेगा तो आगे ना मूव करेगा, पीछे तो मूव करेगा नहीं। तो आगे अगर मूव किया तो बोट माना कि यहाँ मूव हो गया, क्या कि ऐसे मूव हो गया, ठीक है। और इसका जो centre of mass है, ये मतलब ये वाला है पोजीशन है, लास्ट वाला पोजीशन यहाँ आ गया, ठीक है। तो माना कि बोट कितना मूव किया, एक्स मूव किया होगा, और ये लेंथ कितना हो जाएगा, एल माइनस एक्स बचेगा ना, टोटल लेंथ अगर एल था तो होगा। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो अब हम क्या लिखते हैं, यहाँ पर आपको पता है क्या velocity of centre of mass क्या है, जीरो है। centre of mass का वेलोसिटी जीरो था शुरू में, तो centre of mass का वेलोसिटी जीरो होने पर क्या होता है, M one R one plus M two R two, दो, दो पार्टिकल है तो जीरो हो जाएंगे, ये कांस्टेंट हो जाएंगे, होंगे ना। कांस्टेंट का मतलब क्या है, दोनों इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। M one R one equals to M two R two. तो यहाँ पर एम वन मास कितना है पता है, इसका मास कितना आपको गिवन है, तो कितना ले लूँ, एम ले लूँ, स्मॉल एम ले लो इसका मास, ठीक है। तो एम, और ये कितना डिस्प्लेस किया, एल माइनस एक्स, तो इसमें लिखो L minus X, M two कितना है, बिग एम, और ये डिस्प्लेस किया है एक्स, तो एक्स का वैल्यू यहाँ पर आ जाएगा आपका M L minus M X upon big M, ये आपका डिस्प्लेसमेंट आ गया। देख लो सही है गलत है, देख लो एक बार चेक कर लो। M L minus M minus M X आ जाएगा, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से आपका M L minus M X by M आ जाएगा, ठीक है, दिख ही रहा होगा। चलो तो ये आपका क्या आ गया, एक्स आ गया, ओके। तो यहाँ से एक्स आ गया। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन का, क्या है, man wants to reach the other end of the boat. Man को क्या चाहिए, बैठा हुआ एक बोट में, फोर्टी के जी का मैन है, टेन के जी का बोट है, टेन सेंटीमीटर का बेस है। तो man wants to reach the other end of the boat, यहाँ से यहाँ तक मैन को जाना है। Then find a displacement of the boat, यहाँ से जहाँ जाने में अभी वी सी एम जीरो है, वेलोसिटी का कोई चर्चा नहीं है, तो यहाँ से यहाँ जाएगा तो बोट पीछे जाएगा, बोट मानो यहाँ चल गया और यहाँ से ऐसे और ऐसे इस पोजीशन से घिसक गया, ठीक है। तो फिर हम मानेंगे एक्स डिस्प्लेस किया है तो ये कितना होगा, टेन माइनस एक्स होगा ना। फिर बात करते हैं, तो फिर वही लगेगा M one R one equals to M two R two लगेगा। एम वन मान लो फोर्टी के जी तो दिया है, और डिस्प्लेस कितना किया, L minus X, ten minus X किया ना, टेन माइनस एक्स, और एम टू दिया आपको टेन के जी इंटू एक्स, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, four hundred minus forty X upon ten X, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू आ जाएगा एट्टी, एट्टी मीटर क्या हुआ, डिस्प्लेस हो गया। बस एट्टी सेंटीमीटर, क्योंकि सेंटीमीटर में आपको दिया ब्रेथ। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो और इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन था, बात समझ में आ रही है? तो कॉपी करो, आगे बढ़ते हैं। तो चलो फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन करते हैं, लास्ट क्वेश्चन हमारा इस लेक्चर वीडियो का, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, एक बोट, बोट में दो आदमी बैठे हैं, एक ए एक बी, अस्सी के जी का एक मास है, एक पचास के जी का मास है, बोट का मास है ट्वेंटी के जी, अस्सी के जी भैया बाप रे बाप भारी कितना होगा, ट्वेंटी मीटर का बेस है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, find the displacement of the boat if the A and B interchange their position. Displacement बोल रहा है बोट का, अगर ए बी क्या अपना पोजीशन चेंज कर ले, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन करते हैं, तो M one are one plus बराबर एम टू are to लगेगा, वेलोसिटी नहीं है तो, क्योंकि V C M equals to zero. तो एम वन कितना है, एट्टी के जी, ये माना डिस्प्लेस हुआ होगा कितना, ऐसे गया नहीं, ये माना ये twenty metre, twenty minus X ये डिस्प्लेस हुआ हुआ ना, जैसे ही आगे बढ़े यहाँ तक बढ़ा होगा, ये पीछे चल गया होगा एक्स, चल गया होगा एक्स, और ये ट्वेंटी माइनस एक्स बढ़ा, और यहाँ तक गया तो इसको ट्वेंटी और प्लस एक्स इसको जाना है, तो ये जाएगा कितना, fifty into twenty plus X जाना पड़ेगा, ठीक है। देखो ट्वेंटी और बचा एक्स, तो सोल्व करो यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू आ जाएगा। देखो कितना एक्स का वैल्यू आ रहा है, एच सी पचास, तो एक्स का वैल्यू आएगा साठ बटा तेरह, साठ बटा तेरह मीटर आपका आंसर आ जाएगा पहला का, ठीक है। अब सेकंड नंबर क्वेश्चन देखो, फिर यहाँ पर लगेगा एम वन आर वन बराबर एम टू are to, कैसे, find the displacement of the boat if A and B meet at the centre of the boat. अगर सेंटर ऑफ द बोट में मिल गए तो, और जब भी आपको सेंटर ऑफ बोट में मिलने का कोशिश करे तो क्या करो, ट्वेंटी मीटर है ना, तो टेन मीटर पे मिले हैं तो ये टेन माइनस एक्स पे होगा, टेन माइनस एक्स पे ये किया होगा मतलब, ठीक है। तो ये होगा eighty into ten minus X अब कर दो, सेंटर का लिखने लगो अगर सेंटर मीट करने बोले तो, इसका कर दो फिफ्टी टेन प्लस एक्स, खाली टेन ट्वेंटी की जगह टेन हम कर दिए, ठीक है। अब एक्स का वैल्यू बताओ, हाफ हो जाएगा ना, तो तीस बटा तेरह, सॉल्व कर लेना, तीस बटे तेरह ही आएगा। ओके चलो आगे आंसर। तो ये हमारा एक और दो क्वेश्चन का सॉल्यूशन था, ठीक है, बहुत फास्ट हम किए, तो आप भी मेरे साथ ही तो हो गए। तो thanks for watching my video. अगले लेक्चर में हम अगला बात करेंगे, ठीक है। आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या था, मोमेंटम कंजर्वेशन और क्या सिस्टम मानने वाला केस, ठीक है। तो इस चीज़ को कॉपी करो और कैविटी प्रॉब्लम इंपॉर्टेंट था। तो आज के लिए इतना ही, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट। हाँ हाँ, जाते जाते मैं आपको बता दे रहा हूँ, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक्स।